तो गाइज़ आज का वीडियो होने वाला है Indian ka no.1 Padmavat rath के बारे में। तो वीडियो में बने रहें क्योंकि आज मैं आपको मिलाऊंगा अपने कस्टमर से जिन्होंने इस पद्मावत रथ को परचेस किया है। तो मिलते हैं सर से। सर जी नमस्कार।
नमस्कार सर।
सर कहाँ से आना हुआ आपका?
घनसौर एमपी।
घनसौर एमपी। सर कितने दिन पहले आपने palki का ऑर्डर दिया था और कितने दिन पहले बन चुकी है?
लगभग 10 से 12 दिन पहले सर। उसी डेट में मिल गई है जिस डेट में मैंने आपको बोला था।
बोला था एक दो दिन पहले हमने आपको कॉल कर चुके थे।
बिल्कुल बिल्कुल जी।
तो चलिए आपके सामने ही असेंबल करके दिखाता हूँ।
ओके।
आपने लेज़र कट का ऑर्डर दिया था I think.
जी जी लेजर कट।
तो चलिए ठीक है, आपको ही असेंबल करके दिखाता हूँ मैं। तो वीडियो में बने रहे गाइज। तो गाइज़ ये है पद्मावत रथ का सिटिंग, जिसको आप नट बोल्ट के द्वारा असेंबल कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसानी से हो जाता है। आप जैसा कि जानते हैं इतने बड़े रथ को कहीं भी लाने ले जाने के लिए इसका डिसमेंटल होना बहुत ही ज़रूरी है, अदरवाइज़ आप इसको कैरी नहीं कर पाएंगे। तो इसको आप बहुत ही आसानी से नट बोल्ट से टाइट कर सकते हैं। इसका स्ट्रक्चर देख सकते हैं आप, कितना बड़ा एक जो ट्रॉली है उसका साइज़ है, और इसके टायर्स वगैरह देखें आप कितने मजबूत हैं। पूरा ही स्ट्रक्चर बहुत ही मजबूती से बनाया जाता है ताकि इसमें आप जितना भी वेट रखना चाहें आराम से रख सकते हैं। और ये है इसका बैक, जो कि पूरा एक सात बाई सात का राउंड है, जो कि हमने बनाया है लेज़र कट। और ये बहुत ही डिमांडिंग है। इसमें दो पैटर्न्स बनते हैं, जिसमें पूरा एक आ, संलग्न होता है और दूसरा है ये लेज़र कट। तो अगर आपको लेज़र कट चाहिए तो लेज़र कट मिल जाएगी, संलग्न चाहिए तो संलग्न मिल जाएगी गाइज। और इसको लगाने के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पाइप्स लगे हुए हैं उन्हीं के अंदर आपको इसको डालना होगा, और जैसे ही आप इसको इसके अंदर फिट करेंगे और ये अपने आप ही स्ट्रक्चर हो जाएगा रेडी, जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से आप कर सकते हैं। ये लाइट वेट होता है, फाइबर बॉडी में बना हुआ। आप देख सकते हैं कि जैसे ही आपने इसको लगाया है यहाँ पर, वैसे ही लुक दिखना चालू हो जाता है। एक बात तो है गाइज, ये लेज़र कट जब भी बनता है तो बहुत ही अलग ही लुक दिखता है।
सर कैसी लगी इसकी नक्काशी?
शानदार, एक नंबर।
शानदार है। और कलर कैसा लगा सर?
एक नंबर कलर, बिल्कुल वही कलर है सर।
जो कलर आपने बोला था वैसे ही है, वही कलर है। अच्छा लग रहा है आपको देखकर।
अच्छी लग रही है।
तो चलिए और करें इसको असेंबल फिर से।
ओके।
चलिए आइए।
अब गाइज अपन लगाते हैं इसमें साइड पैनल्स, जो कि आप देख सकते हैं बहुत ही स्मार्ट तरीके से अपन इसको बनाते हैं ताकि आप कभी भी कस्टमर्स के सामने इसको फिट करेंगे तो आपको देखने को ऐसा लगेगा कि ये जो ट्रॉली है इसी में ये पहले से ही बना हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है। आप देख सकते हैं इसको अभी आप ही के सामने मैंने असेंबल किया है। तो इसमें हम आपको देते हैं तीन पैनल्स, एक फ्रंट और दो साइड। तो आप जैसे भी इसको लगाना चाहें आराम से लगा सकते हैं। बहुत ही लाइट वेट और बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसको लगा सकते हैं।
ये ये पॉइंट्स वगैरह बनाकर हम आपको देते हैं, तब जब भी आपको इसको लगाना हो तो आराम से आप लगा सकते हैं इसको। अब चलिए करते हैं बाकी के जो पार्ट्स हैं उसको भी असेंबल। तो ये जो आप देख रहे हैं इसको हम लगाएंगे ट्रॉली के ऊपर। बहुत ही आसानी से इसको आप फिट कर सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। इसी तरीके से आप भी इस पाइप के अंदर इस सांचे को डाल सकते हैं गाइस, जो कि धनुष की तरह देखने को मिल रहा है आपको। और अदर साइड भी सेम फिटिंग है, आपको इसी तरीके से इसको ऐसे फिट करेंगे तो इस तरीके से आपको लुक देखने को मिल जाएगा। बहुत ही शानदार लुक लगता है। ये सारी चीज़ें बहुत ही आसानी से असेंबल कर सकते हैं आप। देख सकते हैं इसका कलर कॉम्बिनेशन, फिनिशिंग, सारी चीज़ें गाइस। यही सारी चीज़ें तो हर एक कस्टमर डिमांड करता है। अब लगाते हैं हम इसके ऊपर का पार्ट, जो कि आप देख सकते हैं। इसको भी आप इस पाइप के अंदर इस तरह से फिट कर दें गाइस। देन उसके बाद सीट के ऊपर एक नट बोल्ट सिस्टम होता है, जहां पर आपको इसको हैंग करना होगा कुछ इस तरीके से। फिर अदर साइड भी आप उसी तरह से दूसरे भाग को भी लगा दें। और अब आखिर में हम लगाएंगे इसका जो तीसरा और सबसे अट्रैक्टिव पार्ट है, वो आप देख सकते हैं। इस तरीके से आपको सारी सेटिंग करनी होती है गाइज। बहुत ही आसानी से आप इसको असेंबल कर सकते हैं जिस तरीके से मैंने किया है। आप भी बहुत ही जल्दी इसको असेंबल पूरा करके अपनी एंट्री तैयार कर सकते हैं। तो गाइज कमेंट करके बताएं कि पद्मावत रथ को असेंबल करना आपके लिए इजी है या नहीं है। और अगर परचेस करना है तो देर किस बात की है, फटाफट दिए हुए नंबर पे कॉल, व्हाट्सएप या डायरेक्ट वेबसाइट से भी जाकर आप अपना ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। अब हो चुकी है ऑलमोस्ट सेटिंग। अब हम इसके ऊपर जो जहां पर आपको पायरो वगैरह लगाने हैं वो लगाते हैं। यहाँ पर आप आराम से अपने पायरो फिट करना चाहें तो पायरो फिट कर सकते हैं गाइस।
इसको असेंबल अच्छा चलो अच्छा।
नहीं वहाँ के इनके भैया की वीडियो देख ली है हमने उनके लिए।
खैर असेंबल करना कोई टफ है क्या इसको?
नहीं नहीं।
नहीं। नहीं है ना, इजी है।
इजी है इजी।
तो गाइस सुन लिया आपने कि हमारे कस्टमर को भी लगता है इसको असेंबल करना कोई भी टफ काम नहीं है, क्योंकि ये बहुत ही आराम से आप भी फिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको कुल मिलाकर देने वाला हूँ सात पायरो लगाने के लिए पॉइंट्स, जहाँ पर आप आराम से पायरो भी फिट कर सकते हैं और इसके साथ लुक भी थोड़ा सा अट्रैक्टिव बन जाता है। और आपको पता ही है कि पद्मावत रथ के साथ साथ हमारे पास बहुत सारी ऐसी वैरायटियां हैं पालकी और रथ जो कि आपको हमारे पास मिल जाएंगी मेरे यूट्यूब चैनल पर भी। तो आप उसको चाहें तो सब्सक्राइब करें फटाफट और बाकी के वीडियोस भी देख सकते हैं। कुछ इस तरह से जब पद्मावत पूरा तैयार हो जाता है
तो देखते ही बनता है। तो अगर आपको भी इतना खूबसूरत wedding entry रथ चाहिए है, जिसको पद्मावत बोलते हैं, तो जल्दी से जल्दी दिए हुए नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप करें गाइज। सर अब बताएं आपको कैसा लग रहा है पूरी पद्मावत palki देखकर?
बहुत शानदार लग रही सर, बहुत शानदार लग रही।
अच्छा लग रहा है? सेटिस्फाइड हैं आप?
बिल्कुल बिल्कुल सेटिस्फाइड है।
पैसे से संतुष्ट हैं?
बिल्कुल पैसे से भी संतुष्ट।
जितना पैसा लगा उसके हिसाब से क्वालिटी
बिल्कुल बिल्कुल सर, अच्छी क्वालिटी है।
अच्छी क्वालिटी है, तो हमसे लेना उचित है या नहीं है?
जी। बिल्कुल उचित है। मैं तो चाहूँगा और जो ये लोग वीडियो देख रहे हैं वो भी आपके पास आएँ, आपसे सामान लें।
चलो अच्छी बात है, अच्छी, बहुत बहुत थैंक यू सर। तो गाइस देख सकते हैं आप भी Padmavat palki को कि कितनी खूबसूरत लगती है ये बनने के बाद, इसलिए इसको इंडिया की no.1 palki कहा जाता है। तो अगर आपको भी ऑर्डर करना है तो फटाफट दिए हुए नंबर पे कॉल व्हाट्सएप करें।